ये रहा आपके सामने एक सवाल और, और थोड़ा सा आपको मतलब समझ में आ जाएगा कि करना क्या है, ठीक है। चलिए, कहता है X limited agree take over the business of Y limited. अब इसको मैं समझा समझा के कर देता हूं। एक एक्स लिमिटेड है और इसने ठान रखा है कि मैं किसको खरीद लूंगा, यानी ये कंपनी बिकने वाली है और ये कंपनी खरीदने वाला है। तो नेट पेमेंट मेथड में क्या होता है कि भाई ये कंपनी डिसाइड कर ले कि इस कंपनी को कितना पैसा देगा, यही होता है ना, ये कंपनी डिसाइड कर ले कि कितना पैसा देगा। भाई साहब ये कंपनी अगर डिसाइड कर ले कि कितना पैसा देगा तो इसका मतलब बहुत सीधी सीधी बात है, इसका मतलब बहुत सिंपल सी बात है, मैं कहूं तो इसके किसको देगा, शेयर होल्डर का, इसके किसको दिया जाएगा। तो सर सवाल बच्चे बोल रहे थे सर नहीं दिख रहा, अब दिख रहा है प्रॉपर, अब क्वेश्चन प्रॉपर दिख रहा है, बताइए क्वेश्चंस दिख रहा है या नहीं दिख रहा? अभी नहीं, अभी हुई है क्या क्लास सर? एक बार शॉर्ट में बता, अभी बता देंगे इस क्वेश्चन को करके, पिछले वाले क्वेश्चन को करके, दोनों को मिटा के, जब तक समझ में नहीं आएगा आगे बढ़ने का फायदा ही नहीं है, मैं जानता हूं। चलिए, यानी इस सवाल को अभी मैंने शुरू नहीं किया, सवाल के अंदर मेंशन क्या है साहब, सवाल के अंदर है कि एक वाई लिमिटेड कंपनी जो कि एक्स लिमिटेड कंपनी को खरीदने वाली है, तो इसका मतलब नेट पेमेंट मेथड में जो इसके शेयर होल्डर को पेमेंट जाएगा वही परचेज कंसिडरेशन का पार्ट माना जाएगा। और ये कंपनी इधर उधर की बातें करते रहे, ये कंपनी बोलते रहे मैंने तेरे एसेट्स को ले लिया, मैंने तेरे लाइबिलिटी को पेड कर दिया, मैंने तेरे अब्जॉर्प्शन खर्चा दे दिया, उससे परचेज कंसिडरेशन का कोई लेना देना नहीं है। तो चलिए सर इसमें क्या कहता है, कहता है ये X limited agree to take over the business of Y limited, ठीक है, the consideration being assumption that trade liabilities के इतने हैं, the payment of cost of liquidation ये है भाई, तो ये क्या इसको पेमेंट करने की बात कर रहा है या इधर उधर की बातें हैं, इधर उधर की बातें चल रही है। कहता है the redemption of B debenture, हम उसके डिबेंचर को पेमेंट करेंगे, एट अ प्रीमियम पे पेमेंट करेंगे, डिस्चार्ज बाय ए, ए बोलता है ये नहीं होगा, basically discharge by the A X Y होगा, ये प्रीमियम डिस्चार्ज वाई होगा। चलिए छोड़िए इसका। अब ऊपर वाले सेंटेंस में देखिए और फिर आगे क्या कहता है, debenture 4 lakh at a premium by issue 10% debenture of X limited and the payment. यहां तक आप बात देखिए, पहले ये वाले सेंटेंस को पढ़िए, मैं एक बार फिर से पढ़ के दिखाता हूं, आराम आराम से पढ़ लेते हैं समझ समझ के। क्या कहता है, कहता है X limited एग्री करता है, इधर ध्यान दीजिए, एक्स लिमिटेड टेक ओवर कर रहा है वाई लिमिटेड को, एंड the consideration being, और जब उसे टेक ओवर करेगा तो क्या कंसिडरेशन मतलब क्या क्या देगा वो। कहता है अजम्पशन ले रहे हैं कि जो उसका लाइबिलिटी है उसके 5 लाख को दे देगा ये। Payment of cost of liquidation, liquidation मतलब जब कंपनी बंद हो रही होगी उसको 2000 रुपए की पेमेंट कर देगा। और ये रिडम्पशन कर लेगा बी डिबेंचर, एक बी डिबेंचर है 2 लाख का एट अ प्रीमियम पे। The discharge of A debenture, एक ए डिबेंचर भी है 4 लाख रुपए का एट अ प्रीमियम पे by issue 10% debenture in X limited. X limited कहता है भाई तेरी कंपनी का जो डिबेंचर होल्डर है, दो डिबेंचर होल्डर मैंने पाए, एक ए और ए बी, इन दोनों डिबेंचर होल्डर को मैं अपनी कंपनी के डिबेंचर दे दूंगा, ठीक है। Limited the payment of 10 अब, लिमिटेड। अब इसके बाद यहां से छोड़ देते हैं बात, अभी तक जितना मैंने पढ़ लिया है ये मैं मार्क कर देता हूं। आप मुझे बताइए यहां तक की जो बातें कह रहा है इस सवाल में, क्या इसमें से कोई भी ऐसी बात कही गई है कि भाई तेरी कंपनी के मालिक को, वाई लिमिटेड के मालिक को कुछ मिलेगा? क्या यहां तक की बात में कुछ कहा गया है कि उसको कुछ मिलने वाला है? ऑब्वियस सी बात है नहीं। वो बात कर रहा है डिबेंचर होल्डर की पेमेंट की, वो बात कर रहा है एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग की, वो बात कर रहा है लाइबिलिटी की, जो अभी तक तो नहीं कहा गया। तो क्या अभी परचेज कंसिडरेशन का पार्ट स्टार्ट हुआ? नहीं हुआ सर। अब आगे देखते हैं क्या कहता है। कहता है and the payment 10 per share in cash, हम 10 रुपए पर शेयर कैश देंगे in exchange of 2 fully paid. हम जो पैसे देंगे ना आपको 10 रुपए, हर 2 शेयर के बदले आपको 10 रुपए शेयर फुल्ली पेड एंड 10 रुपए शेयर ऑफ एक्स लिमिटेड। कहने का मतलब है कि हम पेमेंट करेंगे 10 रुपए शेयर इन कैश, कैश तो पेमेंट कर देंगे, 10 रुपए पर शेयर है, यहां एक शेयर है। उसके बाद कहता है इन एक्सचेंज 2 फुल्ली पेड शेयर 10 रुपए वाले भी दे देंगे एक्स लिमिटेड के, यानी आपके दो इन एक्सचेंज ऑफ आपके शेयर जो बदले जाएंगे उसके बदले हम 2 फुल्ली पेड 10 रुपए वाला शेयर दे देंगे एट अ मार्केट प्राइस, जिसकी मार्केट प्राइस 15 रुपए होगी। और share for every share Y limited, Y limited के हर एक शेयर के बदले मैं आपको 2 शेयर देने जा रहा हूं। यानी ये कह रहा है कि आपकी कंपनी में जो भी शेयर है हर शेयर के बदले मैं आपको 2 शेयर दे दूंगा, और दोनों एक शेयर की वैल्यू कितनी होने वाली है, 15 रुपए, और आपकी कंपनी हर शेयर के बदले मैं 10 रुपए नगद दे दूंगा आपको, ये कह रहा है ये। आगे देखते हैं क्या कहता है। The share capital of the vendor limited, अब इसको ना हम वेंडर भी बोलते हैं, सेलर कंपनी जो बिकने वाले का वेंडर कंपनी का कितने है, 20,000 शेयर है, 25 रुपए ईच फुल्ली पेड अप, और उस कंपनी का शेयर कितना है हमारा, 20,000 शेयर है और 25 रुपए फुल्ली पेड अप है। तो चलिए सर, चलिए नंबर वन, नंबर वन बात, नंबर वन इक्विटी हम पहले कैश दे देते हैं, है ना। कहता है हम आपको कैश देंगे हर एक, तो कितने, कितने शेयर्स हैं, बीस हजार शेयर हर एक के बदले, मैं मिटा दूं इसको ताकि साफ साफ दिखे, मैं शब्द ना हो। बीस हजार शेयर्स हैं और हर एक के बदले कितना वचन दे रहा हूं, कह रहे हैं द पेमेंट टेन रुपीज, देखिए पर शेयर इन कैश, यहां तक की बात है, तो हर किसी के बदले टेन, यानी हम इसको कितने रुपए देने वाले हैं, दो लाख, है ना, बीस लाख या दो लाख, दो लाख कैश में दो मिल गया। अभी तो एक चीज दिया, पहले ये वाले पॉइंट को देखिए, किसी को डाउट है तो पूछिए, पहले ये वाले पॉइंट को देखिए, किसी को डाउट है तो पूछिए, मैंने एक पॉइंट कर दिया है। सर परचेस, बच्चों ने परचेस कंसिडरेशन निकाल भी दिया, चलिए कोई अच्छी बात है, बाकी जिन बच्चों को नहीं पता वो देखते हैं। इसमें देखिए जो कह रहा है ये, यहां तक क्लियर है। और दूसरी बात मैंने कहा भाई आपको हम क्या देंगे इन एक्सचेंज, एक्सचेंज मतलब आपकी कंपनी के शेयर्स के बदले हम दो शेयर दस रुपए वाले दे देंगे और उस शेयर्स का मार्केट प्राइस जो होगा वो पंद्रह रुपए होगा, यानी दो शेयर देंगे for every share of Y limited, आपकी कंपनी का एक शेयर के बदले हम दो शेयर दे देंगे। तो दूसरा पॉइंट भाई साहब इक्विटी शेयर कैपिटल, ये कह रहा है कि आपके पास बीस हजार शेयर है, उसके बदले हम कितने शेयर दे देंगे, दो रुपए, दो शेयर दे देंगे, तो नंबर ऑफ शेयर्स हो गया। अब शेयर्स का फेस वैल्यू दस है और मार्केट वैल्यू क्या है हमारा पंद्रह है। शेयर का फेस वैल्यू दस है और मार्केट वैल्यू क्या है हमारा पंद्रह है। अगर शेयर्स की फेस वैल्यू हम दस की बात करें, मार्केट वैल्यू पंद्रह, तो अगर मैं पंद्रह की बात करूं तो अब मान लो एक पल के लिए इसको हम शेयर ना देके हम इस शेयर को बेच के इसको पैसे दे दे तो पंद्रह के हिसाब से तो मिलेगा। तो एग्जैक्ट वैल्यू देखा जाए तो हमें इसे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सर किससे, मार्केट वैल्यू, क्योंकि मैंने कहा था हर चीज यहाँ पे जब सामने वाली कंपनी को पेड करते हैं तो अकॉर्डिंग टू किसके करते हैं हम, मार्केट वैल्यू। तो मार्केट वैल्यू के हिसाब से देखा जाए तो चार पंद्रह कितने हो गए, और कुछ देने का प्रॉमिस किया था, बोला था मेरी कंपनी का आपका पच्चीस रुपए फुल्ली पेड, कहता है कि vendor company consist, vendor company के खुद के शेयर जो थे दो लाख थे और पच्चीस रुपए के थे। भाई तुम्हारे नंबर ऑफ शेयर्स दो लाख के थे और वो हजार रुपए का एक शेयर हो, चाहे सौ रुपए का हो, चाहे पच्चीस, हमें क्या लेना देना, हम तो आपको कंसिडरेशन आपके नंबर ऑफ शेयर्स के दे रहे हैं। तो क्या इस पच्चीस रुपए का कोई वैल्यू रह जाएगा? जवाब है नहीं रह जाएगा। तो यहां पे छह और दो आठ लाख रुपए, कुछ बच्चों ने जवाब भी दे दिया था, ये क्या माना जाएगा साहब, परचेज कंसिडरेशन। देखिए कोई डाउट, आठ लाख रुपए परचेज कंसिडरेशन।
फिर से देख ले एक बार, ठीक है। चलिए सर एक बार इस सवाल को फिर से करेंगे, जब तक आपको एकदम समझ में नहीं आया था कि चल क्या रहा है ये चक्कर यहाँ पे। मैंने कहा मैं दोबारा कर दूंगा बेटा, मैं एक बार फटाफट से पढ़ लेता हूं, अब जल्दी पढ़ दूंगा थोड़ा, फिर दोबारा कर रहा हूं। हमारा चल रहा है सर नेट पेमेंट मेथड, और नेट पेमेंट मेथड के अंदर खास बात क्या है कि हम क्या करते हैं नेट पेमेंट मेथड में कि कितने पेमेंट दे रहे हैं शेयर होल्डर को वो ढूंढते हैं हम इसके अंदर जो हमें इंफॉर्मेशन है। तो कहना है सर कि कंपनी ने खरीद लिया, ठीक है भाई, इसके अंदर एक पॉइंट मिसिंग था कि नंबर ऑफ शेयर्स जो था, नंबर ऑफ शेयर्स जो कंपनी बिक रहा है उसका है नंबर ऑफ शेयर्स दो लाख शेयर, दो लाख ही बताया था ना, दो लाख शेयर। अब आगे कहता है क्वेश्चन में कि हम पेमेंट कॉस्ट ऑफ एब्जॉर्प्शन कह रहा है कि बोल रहा है भैया जो खर्चा हुआ है वो एक्चुअल बीस सत्रह, तो ये सर ऐसा नहीं है कि इसका अकाउंटिंग एंट्री नहीं होगा, अकाउंटिंग एंट्री तब होगा जब बुक्स ऑफ बायर और बुक्स ऑफ सेलर करेंगे, अभी तो पीसी में इसका कोई रोल नहीं है। कहता है इसके डिबेंचर होल्डर को हमने पेमेंट कर दिया भाई साहब, इससे भी कोई लेना देना नहीं। अब कहता है द पेमेंट सोलह रुपए पर शेयर इन कैश, तो भैया कैश देने की बात आ गई तो अलर्ट हो जाइए। सोलह रुपए कहता है देंगे हर शेयर के बदले, तो इसके पास शेयर दो लाख है, that is इसका कैश दिया गया बत्तीस लाख। आगे क्या कहता है सवाल में, आगे कहता है हम प्रेफरेंस शेयर भी देंगे उसको दस रुपए वाला और छह इक्विटी शेयर भी देंगे हर चार शेयर के बदले। तो यानी सर अगर हम बात करें चौदह परसेंट इसको प्रेफरेंस शेयर कैपिटल मिलेगा और हर चार के बदले तो दो लाख डिवाइडेड बाई चार ये नंबर निकल गया कितने मिलने वाला है, और एक शेयर रहेगा कितना दस रुपए का, तो इसका मतलब ये कितना आ गया हमारा पांच लाख आ गया। और जो हम आपको इक्विटी शेयर कैपिटल देंगे वो दो लाख शेयर और हर चार के बदले हम पता है कितना दे देंगे, छह दे देंगे। इसको दस से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये क्या आ गया था हमारा तीस लाख। ऐसे करके हमारा ये परचेज कंसिडरेशन कितने का बन गया सड़सठ लाख रुपए का। इसके बाद इस वाले सवाल को भी अगर मैं दोबारा लेके चलूं तो वेरी सिंपल क्वेश्चंस है। क्वेश्चंस के अंदर क्या कहता है, क्वेश्चन में कहता है सर हमने एग्री किया कि इस कंपनी को खरीदेंगे और कंसीडरेशन उसके बदले अजम्पशन लेंगे, लाइबिलिटी का पेमेंट करेंगे, पेमेंट कॉस्ट ऑफ लिक्विडेशन बंद करने का खर्चा हो गया, रिडम्पशन करेंगे डिबेंचर, बी डिबेंचर एक तुम्हारी कंपनी में है उसको दो लाख प्रीमियम पे डिस्चार्ज कर देंगे और एक ए डिबेंचर है उसको चार लाख प्रीमियम पे डिस्चार्ज कर देंगे, बदले में उस डिबेंचर होल्डर को हम अपनी कंपनी के ही डिबेंचर देंगे। एंड अब पेमेंट की बारी आई, शेयर होल्डर अब तुम्हारा नंबर आ गया, तुम्हें दस रुपए पर शेयर पेमेंट कर दिया जाएगा। तो भैया कैश जो दिया जाएगा दस रुपए पर शेयर के हिसाब से, तो पहले पता कर लो कि कितने शेयर है। तो नीचे देखा हमने, हमें पता चला बीस हजार शेयर है, तो बीस हजार इंटू में दस, एक तो दो लाख रुपए तुम्हें मिल जाएगा शेयर होल्डर। आगे कहता है और हम आपको क्या देंगे, और हम इन एक्सचेंज दो फुल्ली शेयर, आपको दो शेयर और मिलेंगे हमारे कंपनी का, जिसका फेस वैल्यू दस रुपए है, बट वो मार्केट में अभी पंद्रह रुपए का चल रहा है। यानी सर आपको इक्विटी शेयर कैपिटल मिल जाएगा। अगर मैं बात करूं दस हजार तो हर शेयर के बदले दो मिलेगा और मार्केट वैल्यू पंद्रह है। लेकिन क्या हर शेयर के बदले दो है? तो सवाल आगे पढ़ेंगे तो कहता है नहीं, एवरी कितने, every share Y limited, every four share, ये फोर गलत लिख दिया, ये फोर ये वाला नहीं है भाई साहब, यहाँ चार होगा ये वाला, नहीं ये तो every fifteen rupees per share for every, अच्छा एवरी शेयर ही है, हाँ ठीक है ठीक है, मैंने एवरी शेयर, हर शेयर के बदले, अगर ये बोलता कि मैं दो शेयर के, आप चार शेयर के बदले तुम्हें दो शेयर दूंगा, तो मैं किससे डिवाइड कर देता, यहाँ पे चार से कर देता ताकि एग्जैक्ट नंबर पता चल पाता। तो इसका मतलब यहाँ पे आ गया था हमारा चार पाँच छह लाख, और इस तरीके से ये बन गया था हमारा आठ लाख का।